नमस्कार और स्वागत है आप सबका growthmountupsc के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर विभिन्न महत्वपूर्ण कानूनों की विशेष श्रृंखला के तहत मैं हूं आपके साथ Dhruv Jani. इस महत्वपूर्ण सीरीज के तहत हम लोग महत्वपूर्ण कानूनों का अध्ययन कर रहे हैं और इस बुक को आधार लेकर हमारी यह यात्रा जो है वो चल रही है। आज छत्तीसवां उपाख्यान है और इस उपाख्यान के तहत एक महत्वपूर्ण कानून के बारे में देखेंगे जो अपने आप में पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज यानी कि जो जो खामियां खामीयुक्त जो मनुष्य है उनके साथ इक्वालिटी की जाए, उनके साथ जो भेदभाव की नीति है वो बंद की जाए, ओवरऑल उनके ऊपर जो सप्रेशन हिस्टोरिकली होता आया है उसको खत्म करने के लिए यह कानून जो है वो लाया गया है। साथ ही में यहाँ किसी भी पर्सन विथ डिसेबिलिटी के साथ दुष्व्यवहार करते हुए किसी भी व्यक्ति को यहाँ इस कानून के तहत सजा भी हो सकती है। It is a criminal offence according to this particular act. तो देखेंगे वही मोडस ऑपरेंडी है। सबसे प्रथम इंट्रोडक्शन और बैकग्राउंड की बात करेंगे, फिर ऑब्जेक्टिव्स व उसके महत्वपूर्ण जो प्रावधान है या आप कह लीजिए इंपॉर्टेंट प्रोविजन है उसकी बात करेंगे, और उसके पश्चात हम लोग इस पर्टिकुलर कानून के महत्व के बारे में समझेंगे और साथ ही में जो कोई टीका है तो उसको भी देखने का प्रयास करेंगे। As a title you can see the Rights of Person with Disabilities Act 2016 यानी कि 2016 का यह कानून है और कानून का डेवलपमेंट भी देखेंगे आगे इसके इंट्रोडक्शन व इसके बैकग्राउंड की यात्रा में। देखिए, अगर इंट्रोडक्शन देखें तो हमें तीन बिंदु देखने हैं जिसके तहत काफ़ी सारी चर्चा हम लोग कर सकते हैं, जिसमें सबसे प्रथम बिंदु कहता है कि legislation of Indian Parliament, yes, it is a central government legislation which actually fulfills the obligation, obligation of India to United Nations Convention on Rights of Persons with Disabilities, जो कि भारत ने 2016 में उसको साइन किया था। इंडिया बिकेम सिग्नेटरी या India ratified it in two hundred, I mean, uh, 2007, not 2017। ठीक है, फिर उसके बाद दूसरा बिंदु देखें तो law provides that government must ensure person with disability enjoys the right to equality, life with dignity. Yes, उनको समानता का अधिकार है, उनको समानता का हक है और साथ ही में उनका जो जीवन है वो भी गौरवपूर्ण होना चाहिए, गरिमापूर्ण होना चाहिए। ऐसा जीवन जीने का भी उनका हक है जैसे सामान्य मनुष्यों का होता है। और तीसरा बिंदु कहता है कि government to take steps to utilize the capacity of persons with disability by providing appropriate environment. Yes, appropriate environment का सर्जन करना वो अपने आप में यहाँ इस कानून के तहत सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी बताई गई है और सरकार को इसके लिए काफ़ी सारे कदम उठाने पड़ेंगे। जैसे, अ, जैसे आप समझ सकते हो कि जो, अ, स्कीम्स है, जो वेलफेयर स्कीम्स है, प्रोग्राम्स है, इस कम्युनिटी को टारगेट करके सरकार को लाना चाहिए और उसमें धनराशि का भी उपयोग करना चाहिए ताकि इनका अपलिफ्टमेंट जल्द से जल्द हो सके। जो आज दिन तक सप्रेशन का सामना करते आए हैं, डिस्क्रिमिनेशन का सामना करते आए हैं, तो वो उनसे जो है मुक्त हो सके। तो यही बात थी इंट्रोडक्शन में। आगे अगर बैकग्राउंड की बात करें कि कैसा यह लॉ डेवलप हुआ, तो सबसे प्रथम तो इस लॉ ने एक पुराने एग्जिस्टिंग लॉ को रिप्लेस कर दिया है, ठीक है। और वो लॉ था 1955 का, which was named Person with Disabilities Equal Opportunity Protection of Rights and Full Participation Act 1955, ठीक है। तो इसको इस नए लॉ ने रद्द कर दिया क्योंकि अपने आप में यह लॉ जो है वो आउटडेटेड हो गया था, तो कंटेम्प्रेरी लॉ लाने की ज़रूरत थी और यहाँ इस लॉ ने इसको रिप्लेस कर दिया। ये प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से प्रश्न पूछा जा सकता है, वैसे माहिती के लिए भी महत्वपूर्ण चीज़ है। प्लस बिल इंट्रोडक्शन की बात करें तो बिल इंट्रोड्यूस सबसे प्रथम लोकसभा में हुआ, फिर काफ़ी समय के बाद यानी कि तकरीबन दो वर्ष के बाद लोकसभा ने इसे पारित किया, ठीक है। फिर बिल आया राज्यसभा में, राज्यसभा ने तुरंत ही इसे पारित किया और फिर बाद में प्रेसिडेंट ने तकरीबन राज्यसभा के पारित करने के एक वर्ष के बाद इसको बहाली दे दी, तो ये एक कानून का स्वरूप जो है उसमें तब्दील हो गया। लोकसभा में इंट्रोडक्शन हुआ इसका फरवरी 2014 में, मगर लोकसभा में ये बिल पड़ा रहा और 2016 में लोकसभा से निकला। फिर ये बिल आया 2016 में राज्यसभा में, राज्यसभा ने तुरंत ही उसी साल दूसरे महीने में इसे पारित कर दिया। फिर आया प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट ने वर्ष के अंत में यानी कि दिसंबर, और तारीख की बात करें तो लगभग 27 दिसंबर 2016 को इसे बहाली दे दी, इसने कानून का स्वरूप धारण कर लिया। फिर यह कानून के साथ एक रूल्स भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफाई की है, एक अधिसूचना भी जारी की है, जिसके तहत इस कानून का अमलीकरण जो है वो स्पष्ट किया गया और यह जो रूल्स है उसका introduction under section 100 of the act किया गया, क्योंकि इस कानून के कानून की सौवीं धारा में ऐसा उल्लेख है कि भाई सरकार इस कानून को इम्प्लीमेंट करने के लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस नोटिफाई कर सकते हैं, तो उसके तहत सरकार ने उसका प्रयोग करते हुए उस सत्ता का यहाँ जो है कुछ नियमों की अधिसूचना जारी की है। और, और अगर उद्देश्य की बात करें तो हमने उद्देश्यों का, उद्देश्य का जिक्र कर लिया कि इट्स मेन और primary motive is to fulfil the obligations of India to United Nation Convention on Rights of People with Disabilities. तो यहाँ ये बात भी हमें सुनिश्चित करनी होगी, और ऐसा संगठन जिसका भारत सभ्य है, ठीक है। तो ये बात रही बैकग्राउंड की। अब अगर ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव तो वही रहेगा कि ऑब्लिगेटरी, मगर इसका दूसरा एक मेन ऑब्जेक्टिव ये भी हम लोग कह सकते हैं कि जो काफ़ी सालों से जो मार्जिनलाइजेशन का जो सामना करती आई थी यह कम्युनिटी, अब इस कम्युनिटी को एक प्रकार से प्रोटेक्शन यह कानून ने दिया है, या इस कानून का मूलभूत उद्देश्य एक ये भी है।
ठीक है, for the empowerment of the persons with disabilities, जो आज दिन तक उनको मात्र और मात्र असमानता व भेदभाव का सामना करना पड़ा, अब उनको एम्पावर करने की, अब उनको एक प्रकार से शक्तिमान बनाने की यह इस कानून ने एक महत्वाकांक्षा हमारे सामने प्रस्तुत की है। फिर काफ़ी सारे मुद्दे हैं जो कि इस ऑब्जेक्टिव से तहत ही फॉलो करेंगे, वन बाय वन देखेंगे। और यहाँ यही बातें की गई है कि कैसे जो पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज है उनको रक्षण दिया जाए। सबसे प्रथम respect for inherent dignity, individual autonomy, including the freedom to make one's own choice and independence of person. Yes, तो एक सामान्य व्यक्ति की तरह ही, तरह ही जो अधिकार मिलना चाहिए, जो स्वाधीनता मिलनी चाहिए, वो इनको मिलेगी, वो सुनिश्चित यहाँ किया जाएगा। दूसरा नॉन डिस्क्रिमिनेशन। यस, काफ़ी सदियों से ये डिस्क्रिमिनेशन का सामना करता आए हैं, इनको लोग अंडर एस्टिमेट करते हैं, इनकी शक्तियों को, इनकी ताकतों को, मगर यहाँ अब इस कानून से यह जो है यह सिनारियो है उसे समाप्त करने की बात है, उसे शून्य करने की बात है। फिर full and effective participation and inclusion in society. Yes, they should be invited for equal participation and the society should be inclusive, यानी कि एक, एक प्रकार से समावेशी भावना पूरे समाज में होनी चाहिए ताकि वो समाज में हमारे साथ सामान्य लोगों के साथ वे घुल मिल जाए। Respect for difference and acceptance of person with disabilities as a part of a human diversity and humanity. Yes, मानवता की दृष्टि से हमें इन लोगों को, ऐसा लोगों को जो पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज है, जो खामीयुक्त लोग हैं, उनको समाज में ले लेना चाहिए, एक इंक्लूसिव समाज का निर्माण करना चाहिए और उनको अपने जैसा ही सामान्य दर्जे का व्यक्ति ही गिनना चाहिए। Equality between men and women. Yes, equality between men and women with disabilities. Respect for the evolving capacity of children with disabilities to preserve their identities. Yes, जो बच्चे हैं जो अभी बड़े हो रहे हैं, जो उभर रहे हैं और वे खामीयुक्त है, तो उनको भी एक प्रकार से ऐसा वातावरण दिया जाए कि वे अपनी पहचान बनाए रखें, अपने पहचान में वृद्धि कर सके। तो ये ओवरऑल इसके ऑब्जेक्टिव की बात है। अब महत्वपूर्ण प्रावधान देखने हैं कि कौन से जो है व्यक्ति वो पर्सन विथ डिसेबिलिटीज किए जाएंगे, कहे जाएंगे, प्लस इस पर्टिकुलर कानून को लागू करने के लिए कौन कौन सी व्यवस्था यह कानून करता है, यह सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस में देखेंगे। देखेंगे one by one. First one is disabilities has been defined based on the evolving and dynamic concept in the act. A person with disability means a person with long-term physical, mental, intellectual or sensory impairment which in interaction with barriers hinders his full and effective participation in society equally with others and therefore requires a special provision. Yes, ऐसे लोग जो काफी समय से, चाहे वो मानसिक रूप से हो, चाहे वो शारीरिक रूप से हो, चाहे वो बौद्धिक रूप से हो, या चाहे वो संवेदन की दृष्टि से हो, अगर वे किसी भी प्रकार से कम्युनिकेशन स्मूथली नहीं कर पा रहे हैं, इक्वली रिप्रेजेंट नहीं कर, कर पा रहे हैं अपने आप को सोसाइटी में, तो उनको एक प्रकार से यहाँ डिसेबल्ड पर्सन्स गिना जाएगा या पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी गिना जाएगा। The list with types of disabilities has been increased from 7 to existing 21. Yes, जब यह लेख लागू हुआ 2016 में तो सात ऐसे जो है रोग या सात ऐसी परिस्थितियों की सूची थी, मगर यहाँ धीरे धीरे इसमें जो है एक के बाद एक इसको एडिशन, इस सूची में एडिशन किया गया और आज लिस्ट जो है वो 21 का है। It includes speech and language disability, यानी कि बोलने की असक्षमता, specific learning disability, acid attack victims, dwarfism यानी कि छोटापन, muscular dystrophy. It also includes three blood disorders namely thalassemia, haemophilia and sickle cell disease. तो ये सारी चीज़ें जो है वो अपने आप में डिसेबिलिटीज कहलाएगी, जिसमें थैलेसेमिया का एडिशन इस पर्टिकुलर लिस्ट में सुप्रीम कोर्ट के इंटरवेंशन के बाद हुआ। जब सुप्रीम कोर्ट ने किसी एक एक जजमेंट के दौरान जब इंटरवेन किया और सरकार को दिशा निर्देश दिए कि भाई आप थैलेसेमिया को एक डिसेबिलिटी से गिने, तब उसके बाद यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा यह छोटा सा अमेंडमेंट किया गया था। उसके बाद the act has a provision for reservation in higher education. Yes, the act also provides reservation in higher education not less than five percent, यानी कि पाँच फीसदी से कम कतई नहीं किसी भी शैक्षणिक संगठन में या संस्था में। गवर्नमेंट जॉब्स में not less than four percent. Reservation in allocation of land, yes, जब जमीन का वितरण हो, डिस्ट्रीब्यूशन हो, तो उनको भी यहाँ गिना जाएगा, उनको ज़्यादा जो है कुछ फायदे दिए जाएंगे। Poverty alleviation schemes five percent allotment etcetera have been provided for persons with benchmark disabilities and those with high support needs. Benchmark disabilities यानी कि the disabilities which are mentioned in particular list of the mentioned act. उसके बाद the act has a provision that every child with benchmark disability between the age age group of six to eighteen years shall have the right to free education. Yes, ठीक है, किसी भी डिसेबल बच्चे को मुफ्त शिक्षण का अधिकार है छह से अठारह वर्षों तक, ये यहाँ इस एक्ट के द्वारा सुनिश्चित किया गया। The government will fund educational institution as well as the government recognized institution to provide inclusive education to the children with reasonable accommodation to disable. Yes, तो यहाँ सरकार के द्वारा मदद की जाएगी, चाहे वो वित्तीय हो चाहे वो बिन वित्तीय हो, और इन बच्चों का भविष्य जो है वो सुरक्षित किया जाएगा, उनकी पढ़ाई को या मुफ्त शिक्षण का मुफ्त शिक्षण के अधिकार को सुनिश्चित करते हुए। फिर यहाँ इस कानून के द्वारा स्पेशल कोर्ट्स के स्थापना की भी बात की गई है इस कम्युनिटी के लिए, इस समूह के लिए।
It will be designated in each district. Yes, प्रति जिले के लिए स्पेशल कोर्ट्स की यहाँ जो है प्रावधान है to handle the cases concerning the violation of rights to PWD. Yes, तो एक प्रकार से इन लोगों को या इन इन समूह को स्पीडी जो है जुडिशरी प्रोसेस का लाभ मिले या स्पीडी जुडिशियल प्रोसेस का लाभ मिले, इसलिए यहाँ स्पेशल कोर्ट्स का निर्माण करने की बात की गई है। फिर उसके बाद the act provides penalties for offences committed against person with disabilities and also a violation of the provision of a new law. Yes, जिस जिसका जिक्र मैंने शुरुआत में ही किया कि it considers, the act actually considers any type of insult or any type of intimidation uh, against the person with disability as a criminal offense, and the culprit can be imprisoned for some time. ठीक है, तो ये परिस्थिति है और इस पर्टिकुलर कानून से यहाँ जो पीडब्ल्यूडीज है उनके अधिकारों का रक्षण करने की यहाँ कोशिश की गई है। देखिए यहाँ imprisonment up to six months and और a fine up to rupees ten thousand और both, and for subsequent violence यानी कि बार बार करने पर imprisonment up to two years and fine of rupees five fifty thousand to five lakh can be awarded. फिर उसके बाद the act provides power to the government to notify additional disabilities. Yes, जिसका जिक्र मैंने किया, जैसे सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवेंशन किया तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इसमें एक और थैलेसीमिया नामक एक ब्लड डिसऑर्डर को शामिल किया गया। तो ऐसा यहाँ इस कानून ने ही सरकार को यह पावर दिया है कि वे इसमें डिसेबिलिटीज एडिशन कर सकते हैं, सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं। फिर उसके बाद देखें तो person with benchmark disabilities are defined as those certified to have at least forty percent of the disabilities. Yes, तो जिन लोगों को कई सारी डिसेबिलिटीज यहाँ डिसेबिलिटीज है आई मीन, उनको एक प्रकार से बेंचमार्क डिसेबल पर्सन डिक्लेयर किया गया है इस कानून के तहत। फिर the act provides an elaborated definition of mental illness. The nomenclature mental retardation is replaced by intellectual disability. Yes, पहले यानी कि 1955 के कानून में मेंटल रिटार्डेशन शब्द का उपयोग किया गया था, जो अपने आप में थोड़ा आपत्तिजनक था, तो इसलिए यहाँ इंटेलेक्चुअल डिसऑर्डर का अब समावेश किया गया है, which is defined as a condition categorized by significant limitations both in intellectual functioning, which means listening, learning, problem solving, and in adaptive behavior, which covers a range of everyday social and practical skills, including specific learning disabilities and autism spectrum disorders. ठीक है, तो यहाँ एक प्रकार से ये भी एक अच्छा फेरफार किया गया। मेंटल इलनेस को यहाँ इस कानून में अच्छी तरीके से स्पष्ट रूप से समझाया गया है। साथ ही में यहाँ एक मेंटल रिटार्डेशन नामक शब्द को हटाकर उसकी जगह इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी शब्द को चुना गया है, तो ये भी एक अच्छा डेवलपमेंट है। फिर the act provides for the grant of guardianship by district court under which there will be joint decision making between the guardian and the person with disability. Yes, तो एक और भी मैकेनिज्म है जो कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के द्वारा हैंडल किया जाएगा और उसमें जो पर्सन विथ डिसेबिलिटीज है, जो बच्चे हैं, उनके अच्छे भविष्य के लिए गार्डियन वो कोर्ट के द्वारा, दोनों के द्वारा मिलकर फैसला किया जाएगा उसके भविष्य के लिए। Broad based central and state advisory board on disabilities are to be set up. Yes, ये भी एक अच्छा प्रावधान है इस कानून का। केंद्रीय स्तर पर या संघीय स्तर पर व राज्यों के स्तर पर ऐसे बोर्ड्स या ऐसे निगमों का गठन किया जाएगा जो अपने आप में पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज को लेकर जो कोई चिंताएं है, जो कोई आपत्ति है, उनकी सुरक्षा या उनके जो कोई अहित के तत्व है उनको लेकर यहाँ विचार किया जाएगा, आगे पॉलिसी बनाई जाएगी। उसके बाद the office of chief commissioner of person with disabilities has been strengthened, who will be now assisted by two commissioner and an advisory committee comprising not more than 11 members drawn from the experts in various disabilities. Yes, तो ये एक इसका ढांचा है जो कि एक कमिश्नर व दो असिस्टेंट कमिश्नर, साथ ही में 11 से ज़्यादा मेंबर्स नहीं, अलग-अलग एक्सपर्ट, अलग-अलग डिसेबिलिटीज के, उनके द्वारा यह पूरा बोर्ड बनाया जाएगा। Similarly, the office of state commissioner of disability has been strengthened with, uh, which will be assisted by an advisory committee comprising not more than 5 members. Yes, union level पर not more than 11 members and state level पर not more than 5 members with experts of different disabilities. ठीक है, तो ये दोनों स्तर पर निगम के ढांचे की बात हुई। अब the chief commissioner for person with disability and the state commissioner will act as a regulatory bodies. Yes, and grievance redressal agency. Yes, दोनों काम निहित है यह एक ही बॉडी में। देखिए, चाहे वो केंद्र स्तर पर हो चाहे वो राज्य स्तर पर हो, जो निगम बनाया गया है पर्सन विथ डिसेबिलिटीज के प्रश्नों को लेकर या उनके प्रश्नों के सॉल्यूशन को लेकर, समाधान को लेकर, उनका दो काम है। एक है regulatory, they will work as a regulatory, and the other one is they will provide grievance redressal, या they will also provide grievance redressal. District level committees will be constituted by the state government to address local concerns of PWD. Yes, district level committee, तो कुल मिला के तीन स्तर पर ये कमेटियां बनी जाएगी। एक रहेगा यहाँ यूनियन, फिर यहाँ स्टेट है और फिर यहाँ डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी कमेटियां जो है वो बनाई जाएगी। Creation of national and state fund will be created to provide financial support to the person with disability. Yes, जो चीजें यहाँ बातें की गई है, जो हमने देखा कि सरकार के द्वारा यहाँ कदम भी उठाए जाएंगे, कल्याणकारी योजनाओं का, योजनाओं की शुरुआत होगी, ठीक है, जिसके तहत इनके लिए कुछ कल्याणकारी काम किए जाएंगे इस पूरी कम्युनिटी के लिए, तो वो फंड सारा जो है वो आएगा नेशनल व स्टेट फंड से, जो कि अपने आप में पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज के लिए समर्पित है और वो बनाया जाएगा। The existing National Fund for Person with Disabilities and the Trust Fund for Empowerment of Person with Disability will be subsumed with the National Fund. Yes, ये जो दो आज के केंद्र स्तर पर जो कार्यरत है फंड, वे दो इस नए नेशनल फंड में विलीन हो जाएंगे, उसमें समा जाएंगे।
ठीक है, तो ये सारी बातें रही इंपॉर्टेंट प्रोविजंस की। अब हमें इसके क्रिटिसिज्म की बात करनी है, इसके इंपॉर्टेंस की बात करनी है। दोनों में दो तीन बिंदु देखेंगे और चीज़ों को समझे, समझने का प्रयास करेंगे, क्योंकि ऐसा ही एनालिसिस में आमतौर पे हमारी मुख्य परीक्षाओं में काम आता है। ठीक है, सबसे प्रथम क्रिटिसिज्म की बात करेंगे, जिसके तहत हमें दो बिंदु देखने हैं। सबसे प्रथम बात कही जा रही है कि the act imposes criminal liability for the act of insult and intimidation. Yes, ये तो बात सही है और ये हमें मालूम भी है कि यहाँ it it actually looks any type of offence against person with disability as a criminal one, but यहाँ जो एक्ट का uh, जो है हमें रेफरेंस दिया गया है, जैसे इंसल्ट एंड इंटिमिडेशन है, तो इस इन दो टर्म्स को यहाँ क्लियर नहीं किया गया है। तो एक प्रकार से यहाँ कंफ्यूजन उत्पन्न होता है। Both term are not defined and hence they can be misused. In in terms का स्पष्टीकरण नहीं हुआ है तो स्वाभाविक है कि इनका दुरुपयोग हो सकता है। तो ये एक इसकी सबसे बड़ी टीका है। दूसरी टीका कहती है कि some provisions introduce ambiguity. Ambiguity यानी कि अस्पष्टता, अस्पष्टता। यस, इट इंट्रोड्यूस बिकॉज यहाँ जो सरकार के द्वारा इंश्योर करने की बात की गई है कि भाई उन्हें रिजर्वेशन भी दिया जाएगा, एम्प्लॉयमेंट हो चाहे चाहे education हो, मगर the fact is it is not mandatory for the private entities to provide them employment. ठीक है, मगर यहाँ सेक्शन 35 ऑफ द एक्ट जो हमने यहाँ एग्जाम्पल के रूप में देखना है वो कहती है कि प्राइवेट एंटिटी के लिए भी यह अनिवार्य है, यह मैंडेटरी है कि वे कम से कम पाँच फीसद अपने वर्कफोर्स जो है अपना वो पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज रखे। ठीक है, मगर सरकार की तरफ से कोई भी दिशा निर्देश, कोई भी रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं दिए गए आज दिन तक, तो उसका इंप्लीमेंटेशन जो है वो अभी नहीं लागू है। ठीक है, तो इस प्रकार की कुछ ऐसे प्रावधान है जो अपने आप में अस्पष्टता उत्पन्न करने वाले हैं इस कानून में। ऑन द अदर साइड अगर इंपॉर्टेंस की बात करें तो it provides non discriminating environment. Yes, कौन सी चीज़ों में? तो सबसे प्रथम तो education में, फिर उसके बाद वोकेशनल ट्रेनिंग में, फिर उसके बाद सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में। ठीक है, सारी चीज़ों में जो आज दिन तक इस समूह के द्वारा जो डिस्क्रिमिनेशन जो इनके द्वारा देखा गया है, इनके द्वारा सहा गया है, वो डिस्क्रिमिनेशन यहाँ इस कानून के द्वारा खत्म करने की महत्वाकांक्षा है। फिर necessary schemes and programmes for PWDS, जिसे वेलफेयर स्कीम्स कहते हैं, कल्याणकारी योजनाएं। उसके बाद appropriate health care measures which includes insurance of them, rehabilitation programme for them.
for those who are in need, and at last law provides effective mechanism as well. Yes, ये मात्र इस समूह के अपलिफ्टमेंट की ही बात न करते हुए एक इफेक्टिव मैकेनिज्म देता है जो कि अपने आप में इस समूह को सुरक्षित संरक्षित रखे। तो यही बात थी, यही चीज़ें थी जो आज हमें इस कानून के उपाख्यान के तहत देखनी थी। I hope you enjoyed the lecture. बहुत ही महत्वपूर्ण कानून है और ये जो चर्चाएं है, ये जो कंटेंट है, वो भी अगर कोई प्रतियोगिता परीक्षा वह संधि सेवाओं की जो सीरियस तैयारी करता है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैं आपको अनुरोध करूंगा कि आप अगर आपकी तैयारी कर रहे हैं, सीरियस है आपकी तैयारियों में, तो आप आज ही growthmountupsc के साथ जुड़े और हमारे साथ आपका जनरल स्टडीज़ जो है वो एकदम अच्छा, एकदम स्ट्रॉन्ग बिल्टअप कीजिए। साथ ही में अन्य प्लेलिस्ट के तहत भी आप growthmountupsc का कंटेंट देख सक-, देख सकते हैं जो आपको जनरल स्टडीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट है। मैं आपको अनुरोध करूंगा कि आप आपके ग्रुप में हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हमारी जो मेहनत है हमारी टीम की वो सब तक पहुंचे और यह जो कंटेंट है जो यहाँ, अ, ब्रॉडकास्ट होता है growthmountupsc के प्लेटफॉर्म के ऊपर वो आप सबको भी उपयोगी साबित बने। तो यही चीज़ें हैं जो आज हमें बात करनी थी। I hope you enjoy the lecture. हम लोग मिलेंगे अगले कानून में अगले हफ्ते। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, देखते रहिए growthmountupsc। जय हिंद।